क्या सरप्राइज़ बना रहे हो?
देखना तो सही कैसा सरप्राइज़ है।
हाँ जी, राम राम सबको। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। हम लोग एकदम से अच्छे हैं और स्वस्थ हैं। तो आज हमारे breakfast में है मूंग दाल का परांठा और साथ में बन रहा है ये मेरा मैजिक ड्रिंक। तो मूंग दाल को मैंने रात को भिगो के रख दिया था और अभी हमने इसको ग्राइंड करके आटे में कर दिया मिक्स और साथ में डाल दिया नमक, हल्दी और मिर्च डाली है थोड़ी सी और डाली है साथ में अजवाइन, क्योंकि अजवाइन के बिना तो परांठे का स्वाद मतलब अच्छा नहीं लगता है मुझे तो। तो वो साथ में बन रही है हमारी चाय और परांठे में लग रहा है देसी घी बढ़िया। अभी तो लेके आए हैं घर से, जब ख़त्म हो जाएगा तो फिर आ जाएंगे बटर पे, बट अभी फ़िलहाल हम खा रहे हैं देसी घी बढ़िया। और साथ में यूवी की डिमांड हो रही थी यहाँ पे कुछ, तो यूवी की डिमांड पे बन रहा है।
क्या सरप्राइज़ बना रहे हो?
देखना तो सही कैसा सरप्राइज़ है। इसको बोलिए यशु क्या कर रही है यार ये।
अब अब पूरी बार बना सरप्राइज़।
हाँ।
मामा ये वाले अपने बारी बंद नहीं की। एक।
तो यहाँ पे मैं यूवी की डिमांड पे उसके लिए बना देती हूँ पूरी, एक दो ऐसे ही कि बच्चे थोड़ा डिज़ाइन वाले देखे कुछ खा भी लेते हैं। तो यहाँ पे बैठे हैं जी बच्चे, आप सोच रहे होंगे कि बच्चे बात कर रहे हैं कहाँ से कर रहे हैं, तो ये दोनों बैठे हैं पीछे टॉम एंड जेरी। तो इसके बाद हम लोग निकल जाते हैं थोड़ा सा पार्क के लिए। तो मौसम है कुछ इस तरह से सुबह सुबह और लोग अपने ऑफिस के लिए जा रहे हैं, सब लोग जा रहे हैं और हम लोग बेले अपना पार्क के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम जाके करते हैं कुछ अपना छोटा मोटा एक्सरसाइज करते हैं और बच्चे भी थोड़ा अपना खेलने में बिज़ी हैं क्योंकि मौसम काफ़ी अच्छा है सुबह, तो <clears throat> दोनों बच्चे झूला झूलने में लग जाते हैं। उसके बाद कर लेते हैं ये थोड़ी बहुत स्लाइड और मैं भी अपना थोड़ा छोटी मोटी एक्सरसाइज करके निकल जाती हूँ घर के लिए। तो वेदर है देखो कुछ इस तरह से भी, धूप काफ़ी अच्छी खिली हुई है मतलब, और अब वैसे भी थोड़ा गर्मी कम होने लग गई है। तो इसके बाद हम आ जाते हैं घर, अपना लंच वंच करके करते हैं रेस्ट और मिलते हैं फिर आपको डिनर में। तो डिनर में हम लोग बना रहे हैं आलू और बड़ियों की सब्जी। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि क्या ही खाएं, है ना, सब्जी खा खा के भी बोर हो जाते हैं, दाल खा खा के भी बोर हो जाते हैं और सोचते हैं कि कुछ घर में ही बनाएं अच्छा सा। तो मैंने सोचा क्यों ना आज बड़ियों की सब्ज़ी बनाई जाए। तो आलू के साथ तो मुझे बड़ी अच्छी लगती हैं और कभी कभी चावल के साथ भी अच्छी लगती हैं, बट शाम के टाइम हम थोड़ा प्रेफर करते हैं कि चपाती ही खाएं। अगर थोड़ा कहीं यहाँ वहाँ बिज़ी है तो हो जाता है कि चलो चावल ही बना लें। तो यहाँ पे जी हमारी प्रिंसेस ने गुस्से में आके सारा अपना मिल्क गिरा दिया, फ्लेवर मिल्क नीचे, और अब चुप होके खड़ी हो गई है। जब इसको मनाए नहीं तब तक ये मानती नहीं है। इसको मना के लेके जाएं कि अच्छा भाई तेरी गलती नहीं थी, हमारी थी।
ऐसे इसको ट्रीट करना पड़ता है। तो जी हमारी हो गई यहाँ पे तड़का लग गया है बड़ियों को और अब हम बनाएँगे कुछ मीठा यहाँ पे। तो मीठे में हम बना रहे हैं आज गुलाब जामुन की वो रेडी टू ईट ही होते हैं। वैसे तो मतलब थोड़ा सा हमें बनाने पड़ते हैं। मैं इसमें कुछ नहीं करूँगी, बस थोड़ा सा इसमें बना दूँगी ये चाशनी और इनको हम बना देंगे, थोड़ा सा फ्राई कर देंगे। तो यहाँ पे जो गुलाब जामुन का आटा है उसके बना लूँगी मैं छोटे छोटे ऐसे डो और इसको बना के हम थोड़ी देर रख देंगे साइड में एक दो मिनट के लिए। उसके बाद हम इनको कर देंगे हल्का हल्का फ्राई। लो फ्लेम पे इसको करना है हमने फ्राई, क्योंकि ज़्यादा हाई पे करेंगे तो ये जल जाते हैं, मतलब उतने अच्छे से नहीं बनते हैं। तो इसको हम लो फ्लेम पे करेंगे इसको फ्राई। और साथ में हमारी चाशनी भी आप देख रहे हैं कि बन के हो गई है रेडी और हमारे साथ में चाय भी बन गई है बातों ही बातों में। तो चलो चाय भी पी लेते हैं और इनको हम डीप करके रख देते हैं इसमें चाशनी में और थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। और जैसे ठंडे हो जाएँगे आप ठंडे इनको आइसक्रीम के साथ खा सकते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं आइसक्रीम के साथ भी। मुझे तो बड़े अच्छे लगते हैं आइसक्रीम के साथ खाना ये।
तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye.